अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आप सबसे रेसिपी शेयर करूंगी एक बहुत ही यूनिक से बनने वाले वेजिटेबल्स रोल्स की। तो चलिए जल्दी से ये यूनिक और मज़े की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कप मैदा ले लिया है, इसमें मैं वन टीस्पून सॉल्ट ऐड कर रही हूँ और वन टेबल स्पून मैं भर के इसमें घी ऐड करूँगी। और अब मैं इसे नॉर्मल टेम्परेचर के वाटर से अच्छी तरह से गूंद लूँगी और बिल्कुल मीडियम सॉफ्ट डो बना के रेडी कर लेंगे हम। तो मीडियम सॉफ्ट डो बन के रेडी हो चुकी है और अब मैं इसे साइड पे रख दूँगी कवर करके। और अब इसकी फिलिंग के लिए मैंने यहाँ तीन मीडियम साइज़ के बॉयल पोटैटोज़ ले लिए हैं, इसे मैं अच्छी तरह से मैश कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आलू हमारे बहुत अच्छी तरह से मैश हो चुके हैं और अब मैं इसमें कुछ वेजिटेबल्स ऐड कर रही हूँ, जिसमें मैंने गाजर ली है हाफ़ कप बारीक चॉप की हुई और तकरीबन हाफ़ कप मैंने बंद गोभी ली है, ये भी मैंने फाइनली चॉप्ड कर ली है। और थोड़ा स्पाइसी टच देने के लिए मैंने इसमें दो से तीन हरे मिर्चें फाइनली चॉप्ड करके वो ऐड की हैं इसमें। और अगर आपके पास शिमला मिर्च अवेलेबल हो तो आप वो ज़रूर इसमें ऐड कीजिएगा चॉप्ड करके। और अब मैंने इसमें मटर ऐड किए हैं बॉईल करके, तो ये तकरीबन हाफ़ कप मटर हैं, इन्हें मैंने बॉईल करके चॉप्ड कर लिया है। और वेजिटेबल्स आप अपनी चॉइस की जो भी आप यूज़ करना चाहें कर सकते हैं। और अगर आप चाहें इसमें चिकन यूज़ करना तो आप बॉयल एंड श्रेडेड चिकन भी यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करूँगी। वन टीस्पून सॉल्ट ऐड किया है मैंने और वन टीस्पून मैंने इसमें भुना कुटा जीरा ऐड किया है और one teaspoon red chilli powder चली जाएगी इसमें, और या अकॉर्डिंग टू टेस्ट, क्योंकि हमने ग्रीन चिलीज़ भी ऐड किए हैं इसमें। और अब मैं इसमें वन टीस्पून चाट मसाला ऐड कर रही हूँ। और अब हैंडफुल इसमें हरा धनिया चला जाएगा। और अब इसे बाइंडिंग देने के लिए मैं दो से तीन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर ऐड कर रही हूँ। तो इससे एक वेजिटेबल्स में बाइंडिंग आ जाएगी और ये जब हम फ्राई करेंगे रोल तो इसमें से निकलेगी नहीं फिलिंग और अच्छी तरह से हमारा एक कबाब प्रिपेयर हो जाएगा इससे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी फिलिंग बिल्कुल रेडी हो चुकी है और अब हम इसके रोल प्रिपेयर करते हैं। तो रोल बनाने के लिए मैंने इस तरह की लंबे साइज़ की स्क्वेयर्स ले ली हैं। तो ये इजीली मार्केट में अवेलेबल हैं और बिल्कुल चीप प्राइस में मिल जाती हैं। तो मैं यहाँ पर एक रोल बनाने के लिए दो स्टिक्स का यूज़ करूँगी और मैंने हाथों को ऑयल से ग्रीस कर लिया है। और अब इस डो से मैं एक बॉल सा बना लूँगी जिसमें कोई भी क्रैक ना हो। और जिस तरह से हम सीख कबाब प्रिपेयर करते हैं इस तरह से हम इसे स्क्यूअर पर फैला लेंगे।
तो ये देखिए वेजिटेबल सीख कबाब बिल्कुल रेडी हो गया है। और अब हम आ जाते हैं इसकी डो की तरफ। तो डो बिल्कुल रेडी हो चुकी है। इसे मैंने आधा घंटा रेस्ट दिया था। और इसे थोड़ा सा मैं पंच कर लूँगी, नीट कर लूँगी। और अब इसका गोल सा एक रोल बना के मैं इसके पीसेस कर लूँगी। तो इसमें तकरीबन छः रोल बन के रेडी हो जाएंगे। और अब मैं इनके छः पेड़े बनाकर साइड पे रख लूँगी और एक पेड़ा लेके मैं काउंटर को ऑयल से ग्रीस करूँगी। और बस हल्का सा ही ऑयल लगाना है हमें, क्योंकि ये ऑलरेडी काफ़ी स्मूथ सा है आटा। हमने इसमें घी भी शामिल किया था जब हमने इसे गूंदा था, तो ये इजीली स्प्रेड हो जाएगा और ये फैल जाएगा इस तरह से। तो जितना हमारा रोल है इससे हमें आधे से एक इंच बड़ा रखना है। तो ये देखिए हमारी रोटी बिल्कुल सही से बेल चुकी है। और अब हम सीख कबाब को सेंटर में रखेंगे और इस तरह से कट लगा लेंगे साइड से। तो कट्स लगाते हुए ये ध्यान रखिएगा कि आप नीचे की तरफ से रुख में लगाएं और बिल्कुल स्ट्रेट ना लगाएं, जिस तरह से हम चिकन ब्रेड पे लगाते हैं। और फिर इस तरह से साइड पे हम हल्का सा पानी लगा देंगे ताकि आपस में इजीली स्टिक हो जाएं। और फिर एक एक हम साइड उठाएंगे और इस तरह से स्टिक करते रहेंगे। और फिर क्रिस क्रॉस करते हुए हम इस तरह से इसे बंद करेंगे। और अगर फिलिंग नज़र भी आए तो आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होएगा, ये बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी फ्राई होते हुए। और इस तरह से एंड तक करते हुए हम जो लास्ट का पीस बचेगा हम उसे नाइफ़ की मदद से कट कर देंगे और कॉर्नर्स को थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। और ये हमारे मज़ेदार से तमाम रोल बन के बिल्कुल रेडी हो गए हैं। और अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। और जब आप इसे ऑयल में डालें तो आप मेक श्योर कीजिएगा कि ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, अदरवाइज़ ये ऊपर से जल्दी से ब्राउन हो जाएंगे। और क्योंकि हमने इसकी फिलिंग में कॉर्नफ्लोर भी यूज़ किया है इसको बाइंडिंग देने के लिए, तो अदरवाइज़ वो थोड़ा सा कच्चा रह जाएगा। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये बन के रेडी हुए हैं। और जब मैं इसे टर्न भी कर रही हूँ तो ये बिल्कुल भी टूट नहीं रहे हैं। और आप भी जाएं और जल्दी जल्दी ये बनाएं और मुझे इसका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please subscribe to my channel. और इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी ज़रूर फॉलो करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर करें इसका link. And I will see you in my next video. अल्लाह हाफिज़।